दोस्तों, एक बार महादेव और पार्वती कैलाश पर्वत पर बैठे हुए थे। माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, हे स्वामी, आज नाग पंचमी का पावन दिन है। कृपया मुझे बताइए, नागों को पूजनीय क्यों माना जाता है और किस कारण से नाग पंचमी मनाई जाती है? इस दिन नागों को नागों को प्रसन्न करने के लिए मनुष्यों को कौन से उपाय करने चाहिए? हे प्रभु, कृपया आप मुझे इस पर्व से जुड़ी कोई प्राचीन कथा सुनाइए जिससे मेरा हृदय प्रसन्न हो जाए। भगवान शिव ने एक मधुर मुस्कान के साथ पार्वती को देखते हुए कहा, हे सुरेश्वरी, नागों का अस्तित्व अत्यंत प्राचीन काल से है। वे देवताओं के वंशज हैं और उनके पास अद्वितीय शक्तियां होती हैं। नागलोक में अनंत, वासुकी, शेष जैसे महान नागराज निवास करते हैं। नागों का विष केवल विध्वंसक शक्ति नहीं है, बल्कि उनके पास सृजन और संहार दोनों की शक्तियां हैं। वे अपनी ऊर्जा और ज्ञान से संसार की रक्षा करते हैं। पार्वती ने प्रश्न किया, हे स्वामी, यदि नाग इतने शक्तिशाली और रक्षक हैं तो फिर मनुष्य उनसे भयभीत क्यों रहते हैं? क्या वास्तव में नाग मनुष्यों के रक्षक होते हैं? भगवान शिव ने उत्तर दिया, हाँ देवी, नाग मनुष्यों के रक्षक हैं और उन्हें अदृश्य रूप से सहायता प्रदान करते हैं। उनकी पूजा से मनुष्यों को कई समस्याओं से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख शांति बनी रहती है। नाग पंचमी का पर्व नागों की पूजा और उनके महत्व को दर्शाने के लिए मनाया जाता है। इस दिन स्त्रियां नागों को दूध पिलाती हैं और उनकी आराधना करती हैं, जिससे उनके परिवार की रक्षा होती है और उन्हें सुख समृद्धि प्राप्त होती है। पार्वती ने उत्सुकता से पूछा, हे प्रभु, क्या आप मुझे इस पर्व से जुड़ी कोई प्राचीन कथा सुना सकते हैं जो नागों के प्रति भक्ति और स्नेह की महत्वपूर्णता को दर्शाती हो? शिवजी ने प्रसन्नता से कहा, हे देवी, अवश्य, मैं तुम्हें एक प्राचीन कथा सुनाता हूँ जो नागों के प्रति भक्ति और सेवा की महिमा को उजागर करती है। यह कथा सुनने से ही मनुष्य के सभी पाप नष्ट होते हैं और वह नागों से भयमुक्त हो जाता है। भगवान शिव ने कथा प्रारंभ की। हे देवी, बहुत समय पहले हिमालय पर्वत की तलहटी में एक अत्यंत सुंदर नगरी थी। उस नगरी में एक गरीब स्त्री रहती थी जिसका नाम देवकी था। उसकी माँ का नाम गौरी था। गौरी एक विधवा थी और उसकी एकमात्र संतान देवकी थी। गौरी ने अपनी बेटी की परवरिश बहुत ही स्नेह और मेहनत से की थी। वह रोज सुबह घर के सामने बर्तन में दूध रखकर नागों को पिलाया करती थी। नागों के प्रति उसकी भक्ति इतनी थी कि साक्षात नागराज उस स्त्री की भक्ति से अत्यंत प्रसन्न थे। एक दिन प्रसन्न होकर उन नागों ने गौरी से कहा, हे माता, आप हमें रोज दूध पिलाती हैं, हमारी भक्ति करती है, इसीलिए हम आप पर प्रसन्न हैं। आपकी जो भी इच्छा और कामना हो हमसे मांग लीजिए, हम उसे अवश्य पूरा करेंगे। तब गौरी ने कहा, हे नागराज, मुझे मेरी कोई चिंता नहीं है, लेकिन मुझे मेरी बेटी देवकी की चिंता है। मैं चाहती हूँ कि मेरी मृत्यु के बाद आप उसकी रक्षा करें और उसे अपनी बहन मानकर उसकी सहायता करें। नागराज ने वचन दिया, हे माता, हम आपकी भक्ति को कभी नहीं भूलेंगे। आपकी मृत्यु के बाद हम आपकी पुत्री की रक्षा अवश्य करेंगे और उसे अपनी बहन मानेंगे। कुछ समय बाद गौरी ने देवकी की शादी एक प्रतिष्ठित और और समृद्ध घराने में कर दी। देवकी का विवाह हो जाने के बाद गौरी की मृत्यु हो गई और देवकी अकेली रह गई। देवकी अपने ससुराल में सबसे छोटी बहू थी। उसकी बड़ी बहनों के नाम सुषमा, रमा और वसुधा थे। फिर एक दिन नाग पंचमी का त्योहार आया। सुषमा, रमा और वसुधा अपने अपने मायके जाने की तैयारी करने लगीं। वे अपने मायके से उपहार और मिठाइयाँ मंगवा कर जाने की योजना बना रही थीं। लेकिन देवकी का कोई मायका नहीं था, क्योंकि उसकी माँ, जो उसका एकमात्र सहारा थी, अब इस संसार में नहीं थी। देवकी उदास मन से अपने कमरे में बैठी थी और सोच रही थी कि वह इस त्योहार को कैसे मनाए। सुषमा ने देवकी को ताने मारते हुए कहा, छोटी बहन, तुम्हारा मायका तो है नहीं, अब तुम क्या करोगी? यही घर में बैठकर सासू माँ की सेवा करो और हम सबके लिए मिठाइयाँ बनाओ। देवकी की आंखों में आंसू आ गए। उसने भगवान शिव से प्रार्थना की, हे महादेव, आपने मुझसे मेरी माँ को भी छीन लिया, अब मैं किससे अपना दुख साझा करूं, कहाँ जाऊं? उसी रात जब देवकी चिंता में डूबी हुई थी, तभी नागराज ने मनुष्य का रूप धारण किया और देवकी के घर पहुंचे। उन्होंने दरवाजे पर दस्तक दी। देवकी ने दरवाजा खोला और देखा कि एक सुंदर युवक खड़ा है, जो देवताओं के समान प्रतीत हो रहा था। उसने सोने के आभूषण और मुकुट पहन रखा था। उस अत्यंत दिव्य पुरुष को देखकर देवकी ने आश्चर्यचकित होकर पूछा, हे देव, आप कौन हैं और इस समय यहाँ कैसे आए? नागराज ने कहा, हे बहन, मैं तुम्हारा भाई हूँ। तुम्हारी माँ ने हमें नागों को रोज दूध पिलाया था और फिर हमने तुम्हारी माँ को वचन दिया था कि उनकी मृत्यु के बाद हम तुम्हारी रक्षा करेंगे। देवकी को यह सुनकर बहुत आश्चर्य हुआ और वह बोली, हे देव, आप सच कह रहे हैं? मेरी माँ ने नागों को दूध पिलाया था? नागराज ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ बहन, इसलिए हम तुम्हें लेने आए हैं। चलो नागलोक चलते हैं, वहां तुम्हें बहुत प्यार और सम्मान मिलेगा। देवकी ने सहमति दी और नागराज के साथ नागलोक के लिए चल पड़ी। नागराज ने उसे नागलोक ले जाकर नाग माता से मिलवाया। नाग माता ने देवकी का बड़े प्रेम से स्वागत किया और उसे आश्वासन दिया कि वह वहां खुशी से रह सकती है। नागलोक एक अद्भुत और जादुई स्थान था। वहां की हवाएं शीतल और सुगंधित थीं। चारों ओर हरियाली फैली हुई थी और फूलों की महक से वातावरण मंत्रमुग्ध हो जाता था। वहां के भवन सोने और चांदी से बने हुए थे और रत्नों से जड़े हुए थे। नागलोक में सभी नाग प्रेम और सौहार्द से रहते थे। वहां के नियम और अनुशासन बहुत सख्त थे, लेकिन सभी नाग उनका पालन करते थे। नागराज ने देवकी को नागलोक के विभिन्न स्थान दिखाए और उसे वहां के नियम समझाए। नागमाता ने देवकी को एक सुंदर कमरा दिया जिसमें रत्न जड़ित बिस्तर और सुंदर साज सज्जा थी। देवकी भी जल्दी ही वहां की जीवन शैली में रच बस गई। कुछ समय बाद नागमाता ने देवकी से कहा, बेटी, हमारे नाग बच्चों को भी तुम्हारे जैसे स्नेह की आवश्यकता है। क्या तुम उन्हें दूध पिला सकती हो? देवकी ने सहर्ष स्वीकार किया और दूध गर्म करके नाग बच्चों को पिलाने लगी। परंतु गलती से उसने दूध ज्यादा गर्म कर दिया और सभी नाग बच्चों के मुंह जल गए। नाग बच्चे बहुत क्रोधित हो गए और चिल्लाने लगे। नाग बच्चा अरुण ने गुस्से से कहा, हे स्त्री, तुमने हमारे मुंह जला दिए, हम तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगे। दूसरा नाग बच्चा वरुण बोला, तुम्हारी वजह से हमें दर्द हो रहा है, तुम कितनी निर्दयी हो। देवकी ने रोते हुए कहा, हे नागों, मुझसे गलती हो गई, मैं सचमुच माफी चाहती हूँ। मुझे यह नहीं पता था कि दूध इतना गर्म है। नागमाता ने स्थिति को शांत करने के लिए कहा, बच्चों, इसे माफ कर दो। यह हमारी बहन है और इसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। यह हमारी मेहमान है और हम इसे सजा नहीं दे सकते। नाग बच्चे बदला लेना चाहते थे, लेकिन नाग माता के समझाने पर उन्होंने अपने क्रोध को काबू में किया। समय बीता और देवकी अपने घर लौट आई, लेकिन उसकी यादें नागलोक की सुंदरता और नाग परिवार के साथ बिताए गए समय की थीं। अगले साल नाग पंचमी का इंतजार करते हुए उसने नागों से फिर से मिलने की आशा की। फिर देखते ही देखते अगली नाग पंचमी आ गई। इधर नाग बच्चे अब बड़े हो चुके थे। नाग माता ने उन्हें देवकी को लाने के लिए कहा। नाग पंचमी के दिन नाग बच्चे देवकी के घर जाने के रास्ते में एक दूसरे से बात कर रहे थे। अरुण ने कहा, आज हम उस औरत को डस लेंगे और उसका अंत कर देंगे। उसे सजा देनी ही होगी। वरुण ने कहा, हाँ, उसने हमारे साथ अन्याय किया था। अब उसे उसकी गलती का एहसास कराना ही होगा। जब वे नाग देवकी के घर पहुंचे तो देवकी ने उनका स्वागत किया। उसने ठंडा दूध पिलाया, मीठी रोटी खिलाई और बहुत प्रेम से उनका आदर सत्कार किया। उसकी आंखों में सच्चा प्रेम और समर्पण झलक रहा था। उसने उनके स्वागत के लिए सुंदर रंगोली भी बनाई थी और स्वागत की पूरी तैयारी की थी। उसने उन्हें फूलों के हार पहनाए और प्रेम पूर्वक उन्हें नमस्कार किया। नाग बच्चे देवकी का प्रेम देखकर प्रसन्न हो गए। उन्हें समझ में आया कि देवकी ने गलती से गर्म दूध पिलाया था, उसके मन में कोई बुराई नहीं थी। अरुण ने कहा, हम तुम्हें माफ करते हैं हमारी बहन। हमें समझ में आ गया है कि तुम निर्दोष हो और तुम्हारा दिल साफ है। वरुण ने कहा, तुम्हारा प्रेम और सत्कार देखकर हमारे दिल पिघल गए हैं। हमने तुम्हें गलत समझा। फिर देवकी ने भी उन्हें माफ कर दिया। उसके बाद वे नाग देवकी को लेकर नागलोक गए और उसे बड़े प्रेम से रखा। उन्होंने उसे सुवर्ण, माणिक, मोती जैसे उपहार दिए और उसे अपने घर वापस भेजा। देवकी ने खुशी खुशी उन उपहारों को स्वीकार किया और नाग परिवार के प्रति उसकी श्रद्धा और बढ़ गई। अंत में नागराज ने देवकी को वरदान दिया, हे बहन, अब जो भी स्त्री नाग पंचमी के दिन नागों को ठंडा दूध पिलाएगी, नाग कभी उसके परिवार वालों को नहीं डसेंगे। यह तुम्हारी सच्ची भक्ति और सेवा का फल है। देवकी ने नम आंखों से नागराज का आभार व्यक्त किया और खुशी खुशी अपने घर लौट आई। इस प्रकार देवकी ने नागों के साथ प्रेम पूर्वक जीवन बिताया और हर साल नाग पंचमी का त्योहार धूमधाम से मनाया। यह कथा हमें सिखाती है कि प्रेम, सेवा और सच्ची भक्ति से सभी समस्याओं का समाधान हो सकता है और सच्चे मन से किया गया कार्य हमेशा फलदायी होता है। भगवान शिव ने कहा, हे देवी, इस प्रकार से अपनी सच्ची भक्ति से देवकी ने नागों को प्रसन्न किया। उसी दिन से नाग पंचमी का पर्व मनाया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह कथा पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में जय nag devta, हर हर महादेव ज़रूर लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करना न भूलें और वीडियो को परिवार के साथ शेयर ज़रूर करें। आप सभी का धन्यवाद।